हेलो दोस्तों, कुक विथ NEERAJA में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे परफेक्ट पनीर टिक्का, जिसके लिए हमें ओवन और tandoor का यूज़ नहीं करना है। इसे हम बनाएंगे परफेक्ट फ्लेवर के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। पनीर टिक्का बनाने के लिए मैंने यहाँ पर paneer लिया है 300 ग्राम। इसको मैंने बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। याद रखिए, आपको इसी तरीके से टुकड़ों में कट करना है, छोटे टुकड़े हमें यहाँ पर नहीं करना है। सब्जियों में मैंने ली है शिमला मिर्ची और प्याज। शिमला मिर्ची के भी मैंने यहाँ पर कट कर लिए हैं इसी तरीके से, और प्याज के भी हमें इसी तरीके से छोटे बड़े टुकड़ों में कट कर लेना है। तो चलिए हम इसे साइड में रखते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया एक बड़ा बाउल, इसमें मैंने लिया है आधा कप दही। दही में याद रखिए बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, हमें दही एकदम गाढ़ा लेना है। एक चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है अदरक और लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है और इसमें अब हम डालेंगे एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच हम इसमें डालेंगे काली मिर्ची का पाउडर और इसमें एक चम्मच हम ऐड करेंगे जीरा पाउडर। इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे, यहाँ हम लेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, थोड़ा सा ही हम इसमें ऐड करेंगे। अब आगे हम यहाँ लेंगे दो चम्मच धनिया पाउडर। मैंने यहाँ पर दो चम्मच धनिया पाउडर लिया है। दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची लेंगे यहाँ पर। इससे क्या है, कलर काफ़ी अच्छा आता है और खाने में भी ये कम तीखी रहती है। आधा चम्मच यहाँ हम यहाँ लेंगे गरम मसाला, आधा चम्मच नमक। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया। इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा और मसाले का कलर भी काफ़ी अच्छा आता है। तो इस तरीके से हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी एक चम्मच कसूरी मेथी। इससे महक जो आती है ना मसालों में, वो कमाल की आती है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच नींबू का रस। तो इस तरीके से हम इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप
आधा कप बेसन लेंगे हम यहाँ पर और इसको हम भुना हुआ बेसन मैंने यहाँ पर यूज़ किया है।
मिनिमम चार से पाँच चम्मच बेसन मैंने यहाँ यूज़ किया है। अब हम इसे मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से और इस तरीके से मिक्स करेंगे, अच्छी तरीके से इसको मिक्स करते जाएंगे ताकि हमारा मसाले में जो लम्स पड़ते हैं वो नहीं पड़ेंगे। तो हमें एकदम चलाते जाना है इसको, इससे जो लम्स पड़ेंगे ना वो नहीं पड़ना चाहिए इसमें। अब चलिए यहाँ पर मैंने लिया है मस्टर्ड ऑयल, दो बड़े चम्मच। मस्टर्ड ऑयल से इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। तो यहाँ पर हमें मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करना है, कोई और तेल हमें यहाँ यूज़ नहीं करना है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच बटर। बटर से भी फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा, तो आप बटर ज़रूर यूज़ करें। तो इस तरीके से हम इसको मस्टर्ड ऑयल को काफ़ी गर्म कर लेंगे। इससे जिसमें जो इसका कच्चापन होता है हमें इसको पूरा तरीके से निकाल देना है। तो देखिए मेरा यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसे मसाले में मिला देंगे अब हम इसको इस तरीके से मिक्स करेंगे एकदम, ताकि ये मसाले पूरी तरीके से इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम चलाते जाएंगे और मिक्स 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 करते जाएंगे। तो देखिए मेरे मसाले में बिल्कुल भी लम्स नहीं पड़े हुए हैं और एकदम अच्छी तरीके से ये मिक्स हो चुका है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसका। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा फ्रूट कलर भी आप इसमें डाल सकते हैं, जिससे इसका फ्लेवर कलर बिल्कुल होटल जैसा लगेगा। तो आप इस तरीके से इसको मिक्स करते जाइए। और यहाँ पर देखिए मेरा मसाला अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे स्पैचुला से मैं आपको दिखाती हूँ, एकदम अच्छी तरीके से इसमें कोई भी लम्स नहीं पड़े हुए हैं। तो आप इसी तरीके से इसको मिक्स करिएगा। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं शिमला मिर्ची और प्याज को। अब हम इसमें paneer को भी ऐड कर देंगे और इसको हम धीरे से हल्के हाथों से इसको मिक्स करेंगे। स्पैचुला से करें या आप हाथ से करें, किसी भी चीज़ से आप करें, लेकिन इसको धीरे धीरे इसको मिक्स करते जाना है। नहीं तो हम एकदम फास्ट तरीके से इसको करेंगे तो जो हमारे paneer के टुकड़े हैं वो टूट जाएंगे, तो मज़ा नहीं आएगा। तो इस तरीके से हम धीरे धीरे इनको पूरी मसाले को अच्छी तरीके से सब्जियों में मिक्स करेंगे और हमें धीरे धीरे करते जाना है। और देखिए कितना अच्छा कलर आया हुआ है। और इसी तरीके से हम आग चलाते जाएंगे और इसको देखिए कितना अच्छा मेरा मिक्स हो चुका है। सारे मसाले मेरे सब्जियों में अच्छी तरीके से कोट हो चुके हैं और इसी तरीके से हमें करना है। मिनट के लिए रख दिया था, तो आप देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब यहाँ पर मैंने लिए टूथपिक, बड़ी वाली जो टूथपिक आती है वो ले सकते हो आप, या जो वैसी अलग भी आती हैं उनको भी आप ले सकते हो। तो ईज़िली आपको मार्केट में मिल जाएंगी। तो इस तरीके से आप टूथपिक लीजिए और इसको इसमें हम पीछे की साइड में हार्ड सब्जियों को रखेंगे और बीच में हम paneer रखेंगे और आगे की तरफ भी हम हार्ड सब्जियों को ही लगाएंगे, जिससे क्या होगा, जो हमारी paneer है वो बीच में से टूटेगी भी नहीं और आगे हमको सिर्फ paneer नहीं रखना है, आगे की तरफ हम सिर्फ हार्ड सब्जियों को रखेंगे। शिमला मिर्ची को रखिए आप, प्याज को रखिए, इससे क्या है ये निकलेगी भी नहीं स्टिक्स में से। तो इस तरीके से आपको इस तरीके से करते जाना है। देखिए मैंने इस तरीके से आप इसमें लगाया है। इसी प्रोसेस से आप भी इसी तरीके से लगाइएगा। देखिए इस तरीके से हम लगाते जाएंगे और इसका कलर कितना अच्छा आया हुआ है, एकदम मार्केट स्टाइल की लगेंगी आपको, होटल रेस्टोरेंट जैसा ही फ्लेवर इसमें आएगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। तो चलिए अब हमारी ये स्टिक तैयार हो चुकी हैं और देखिए एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल की लग रही है ना। तो इसी तरीके से हमें करते जाना है। तो चलिए अब हम इसे आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस पर तवा पहले ही रख दिया था। यहाँ पर मैंने लिया है बटर। हमें यहाँ पर दो तीन चम्मच बटर लेना है, तो मैंने यहाँ पर दो तीन चम्मच बटर ले लिया है। अब इसको हम मेल्ट होने देंगे और इसको मेल्ट होने के बाद में इसमें हम डालेंगे इन स्टिक्स को इस तरीके से रख देंगे और यहाँ पर हमें गैस को मीडियम लो फ्लेम पर ही रखना है। याद रखिए, जब हम इन्हें सेकेंगे इस पर तो इसमें मीडियम लो फ्लेम पर ही हमको इसको बेक
तरीके से इसको सेकते जाइए और काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इसे एक साइड से पाँच मिनट, दस मिनट तक आप इसे एक ही साइड से सेकना है और मीडियम फ्लेम ही रखना है। हाई फ्लेम पर हमारा ये मसाला जो paneer है हमारी जल जाएगी तो वो टेस्ट नहीं आएगा और इसमें जलने जैसा आएगा। तो आप इस तरीके से नहीं सेकना हाई फ्लेम पर, मीडियम फ्लेम पर ही आपको इसको रखना है। और देखिए, देखने में भी काफ़ी रेस्टोरेंट जैसे लग रहे हैं ना। तो इस तरीके से हम सेकते आएंगे। इसमें आप बटर दो तीन चम्मच आप बटर और भी डाल सकते हैं, इसके ऊपर भी आप बटर लगा सकते हैं। तो देखिए, मैंने एक साइड से इनको सेक लिया है। अब हम इसे पलट देंगे। तो इसे धीरे से ही पलटना है, इस तरीके से पलटते जाएंगे और आप देखते जाना बीच बीच में इसको, और इस तरीके से हम पलटते पलटते इनको सेकते जाएंगे। तो इस तरीके से हम इधर एक साइड से भी सेकेंगे और दो तीन मिनट बाद हम इसको दूसरी साइड से भी सेकेंगे। तो अब यहाँ पर मैंने ऊपर की तरफ बटर लगा दिया है। यहाँ पर इसलिए मैंने बटर लगाया है ऊपर ताकि ये हम जब पलटेंगे तो इसमें दोनों साइड से काफ़ी अच्छी तरीके से ये सिक जाएंगे। तो चलिए हम पलट देते हैं, थोड़ा सा हम इसे पलटेंगे और धीरे धीरे हमें पलटना है, एक साथ जल्दी से नहीं पलटना है इसको। तो इस तरीके से हम पलटते जाएंगे धीरे धीरे। और देखिए कितना अच्छा फ्लेवर आया है और कितना अच्छा कलर आया है इसमें, एकदम अच्छी तरीके से सेक चुके हैं। तो मैं आपको दूसरी तरीके से भी बताती हूँ। गैस को हम लो मीडियम फ्लेम पर रखेंगे और इस पर हम जाली रखकर इस तरीके से सेक लेंगे। इससे क्या होगा, जो tandoor का फ्लेवर आता है ना वो काफ़ी अच्छा आएगा इस तरीके से। और देखिए मैं आपको बताती हूँ कितनी अच्छी तरीके से अंदर से पक चुका है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है और काफ़ी अच्छा लगेगा ये, और कच्चा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। और ये जो मसाले हैं वो अच्छी तरीके से पूरी तरीके से सिक चुके हैं। तो देखिए मैं आपको बताती हूँ यहाँ पर तोड़कर, इस तरीके से आप देखिए काफ़ी अच्छा है। और आप इसे हरी चटनी से नींबू के साथ मज़ेदार तरीके से खाइए। अगर ये रेसिपी मेरी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।